हेलो स्टूडेंट्स, मैं आप लोगों को फिर AVERAGE चैप्टर का इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन का कलेक्शन अवेलेबल कराने जा रहा हूँ और आप यूट्यूब पर जाकर MATHEMATICS BY BHARAT SIR channel को सर्च करें, MATHEMATICS BY BHARAT SIR channel, तो इसे सर्च करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें। आप किसी वीडियो को ओपन करें तो शुरू से लेकर अंत तक स्टडी करें। कम से कम आप दो चार वीडियो ओपन करें और उसका स्टडी करें और देखें आपकी तैयारी का जो लेयर है उसमें कितना ज़्यादा इम्प्रूवमेंट आ गया है। और इस चैनल को अपने दोस्तों में, अपने आसपास अधिक से अधिक शेयर करें। और जितना भी एग्जाम्स आने वाला है, सारे एग्जाम्स में ये औसत से कम से कम एक क्वेश्चन आपको पक्का रहेगा। अब पहला क्वेश्चन देखिए, सौ तक की सभी अभाज्य एवं विभाज्य संख्याओं का औसत। तो पहला ऑप्शन है इक्यावन, दूसरा है पचास, तीसरा है पचास पॉइंट फाइव, चौथा है उनचास पॉइंट फाइव। अब हम लोग सॉल्यूशन में जा रहे हैं। पचास सौ तक का संख्या उठाना है आपको, जैसे एक दो तीन चार सौ तक का संख्या उठाना है। उसमें कह रहा है कि अभाज्य, तो यह एक आपका जो है अभाज्य या विभाज्य, विभाज्य माने हो गया भाज्य, तो अभाज्य और भाज्य को उठाना है। तो वन आपको याद रखना है, वन जो है आपका अभाज्य भी नहीं है और वन आपका भाज्य भी नहीं है। याद रखना है, वन जो है ना तो भाज्य है ना तो अभाज्य है। अभाज्य होने के लिए दो फैक्टर चाहिए और भाज्य होने के लिए कम से कम तीन फैक्टर चाहिए। वन का मात्र एक ही फैक्टर होता है, तो ये तो होगा नहीं। यह हो गया अभाज्य अभाज्य, माने एक को छोड़ना है मतलब, बाकी सारा संख्या या तो भाज्य होगा या तो अभाज्य होगा। कह रहा है इसका औसत बताओ, तो ये दो तीन चार से यह एपी हो गया और औसत का फार्मूला होता है, अगर नंबर्स रहता है एपी में तो फार्मूला होता है औसत का A plus L by two. ये हो गया ए का मान और ये हो गया एल का मान, दो प्लस सौ एक सौ दो बटा दो इक्यावन आया। हमारा ऑप्शन ए जो है राइट आंसर है।
देखिए, मैं दूसरा क्वेश्चन बताने जा रहा हूँ। सौ संख्याओं का औसत ज़ीरो है, अधिकतम कितनी संख्याएँ ऋणात्मक हो सकती है? पहला ऑप्शन है सौ, दूसरा है नाइन्टी एट, तीसरा है नाइन्टी नाइन, चौथा है नाइन्टी सेवन। हम लोग जाएँगे सॉल्यूशन में। सौ संख्या है, देखिए, X one plus X two plus X three और एक्स हंड्रेड, सभी का औसत कितना है? तो औसत ज़ीरो है तो योगफल हो जाएगा ज़ीरो गुना हंड्रेड बराबर क्या? अगर औसत ज़ीरो है तो योगफल भी ज़ीरो आएगा। आपको कह रहा है अधिकतम कितना संख्या निगेटिव हो सकता है, ऋणात्मक हो सकता है। आप मान लीजिए ये माइनस वन हो गया, माइनस वन, ये सारा नंबर आपको जितना ज़्यादा ज़्यादा निगेटिव हो सकता है, ये सब नंबर हम लोग निन्यानवे बार हम लिख दिए माइनस वन और इसका हम मान रख दिए माइनस, ये प्लस नाइन्टी नाइन, तो ये minus one minus one ninety nine बार, तो ये माइनस निन्यानवे और प्लस निन्यानवे बराबर क्या हो जाएगा? ज़ीरो हो जाएगा। तो हमारा इसका देखिए, माने इस तरह से रखना है आपको। तो आप जो है निन्यानवे नंबर, सौ संख्या है, निन्यानवे नंबर को आप निगेटिव रख दीजिए और उसके बराबर यहाँ पर पॉजिटिव नंबर रख सकते हैं हम लोग। क्या हम लोग को कितना चाहिए? ज़ीरो चाहिए जोड़ के। तो ऐसा क्वेश्चन आएगा तो याद रखना है आपको, सौ संख्या है तो एक कम, निगेटिव पूछता है कभी पॉजिटिव पूछता है, तो आपको निगेटिव पूछे या पॉजिटिव पूछे मैक्सिमम, तो आपको एक कम करके आंसर देना है। सौ संख्या है तो इसका हमारा ऑप्शन सी जो है राइट आंसर है। अब मैं आपको तीसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने जा रहा हूं। चालीस संख्याओं का औसत ज़ीरो है, अधिकतम कितनी संख्याएँ धनात्मक हो सकती है? पहला ऑप्शन है थर्टी नाइन, दूसरा है फोर्टी, तीसरा है फोर्टी वन, चौथा है फोर्टी टू। हम लोग जाएंगे सॉल्यूशन में। X one plus X two plus X three, चालीस नंबर है और सबका औसत दिया है तो योगफल हो जाएगा ज़ीरो गुना चालीस बराबर ज़ीरो। ऐसे औसत ज़ीरो है तो योगफल भी ज़ीरो आएगा। अब यहाँ कह रहा है कितना अधिकतम संख्या धनात्मक हो सकता है, धनात्मक। यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, ये वन प्लस वन इस तरह से, और लास्ट में क्या कर देते हैं, चालीस नंबर है तो उनचालीस नंबर रखते हैं प्लस वन और यहाँ रख देते हैं माइनस थर्टी नाइन।
ये उनचालीस बार है, ये उनचालीस बार है, मान लिया वन वन, तो उनचालीस माइनस उनचालीस बराबर क्या गया जीरो। बस ये लॉजिक क्वेश्चन एग्जाम में अगर आता है तो आपको क्या करना है, चालीस संख्या है, अधिकतम कितना धनात्मक या ऋणात्मक पूछेगा तो एक कम कर देना है आपको। चालीस से एक कम, हमारा ऑप्शन थर्टी नाइन होगा। अब मैं आपको चौथा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने जा रहा हूं। एक संख्या और उसके व्युत्क्रम का औसत दो है, संख्या के वर्ग तथा इसके व्युत्क्रम का औसत। पहला ऑप्शन है छः, दूसरा है सात, तीसरा आठ, चौथा है नाइन। हम लोग जाएंगे सॉल्यूशन में। एक संख्या और उसके व्युत्क्रम, मान लिया संख्या एक्स, एक्स का उल्टा एक बटा एक्स, औसत कितना है दो है, तो यहाँ दो संख्या है तो हो जाएगा दो गुना दो, योगफल आ गया चार। और कह रहा है इसके वर्ग, इसका वैल्यू निकालना है, तो हम लोग इसको क्या करेंगे, स्क्वायर करके दो घटा देंगे। आपको याद रखना है फार्मूला, जैसे x plus एक बटा एक्स ए, तो एक्स स्क्वायर एक बटा x square a square minus two. यहां पर यह हमारा हो गया ए का वैल्यू। अब हमको इसका औसत कह रहा है एक्स स्क्वायर और एक बटा एक्स स्क्वायर का हमको औसत निकालना है। तो हम इन दोनों का जोड़ निकाल चुके हैं चौदह, चौदह में ये क्या नंबर हो गया, एक्स स्क्वायर एक बटा एक्स स्क्वायर, दो संख्या है तो दो से इसको डिवाइड कर देंगे तो सात आया। हमारा ऑप्शन बी जो है राइट आंसर है। अब मैं आपको पांचवा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने जा रहा हूं। सतत पांच विषम संख्याओं का औसत 95 है, अवरोही क्रम में चौथी संख्या कौन है? पहला ऑप्शन 91 है, दूसरा 95 है, तीसरा 97 है, चौथा 99 है, पांचवा है नन ऑफ these. हम लोग जाएंगे सॉल्यूशन में। सतत का मतलब लगातार होता है, तो पांच संख्या लगातार है, A B C D E. देखिए लगातार संख्या रहता है तो बिचला संख्या औसत के बराबर होता है। तो हमारा औसत दिया हुआ है, हम जानते हैं एवरेज कितना 95, यहाँ पर हो जाएगा 95 और उसके बाद जो है इधर दो बढ़ा के लिखेंगे, ये हमारा हो गया ओरिजिन। इधर आएँगे दो दो बढ़ते जाएँगे, विषम संख्या दो दो बढ़ता है और दो दो घटता है, तो पंचानवे दो हो जाएगा संतानवे और दो हो जाएगा निन्यानवे। इधर आएँगे दो घटेगा, इधर हो जाएगा 93 और 91, पंचानवे में दो घटा दिए, 93, 93 में दो घटा दिए। बीच वाला नंबर से अगर आगे बढ़ेंगे तो प्लस करते जाना है दो दो, और इधर बैक आना है तो घटते जाना है दो दो। अब कह रहा है अवरोही क्रम में, अवरोही मतलब होता है घटते क्रम, तो अवरोही ऑर्डर क्या होगा आपका? अवरोही ऑर्डर इसका होगा घटते क्रम, यहां से स्टार्ट होगा निन्यानवे, संतानवे, पंचानवे, तिरानवे और इक्यानवे। कह रहा है चौथी संख्या बताओ, पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी। हमारा आंसर जो आएगा 93 आएगा, और हम देख रहे हैं किसी ऑप्शन में 93 नहीं है। हमारा आंसर जो आएगा option E none of these, इसका सही आंसर आएगा 93। अब मैं इस वीडियो को यहीं समाप्त कर रहा हूं, और ये मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है, mobile number nine one six two zero five two five eight nine. किसी को ऑफलाइन क्लास के बारे में जानकारी प्राप्त करना हो आप इस पर कॉल करके प्राप्त कर सकते हैं। ऐसे सात पंद्रह में ऑफलाइन क्लास जो है शुरू होने वाला है, चार मार्च 2024, सात पंद्रह। तो thank you very much, thank you very much.